आवर फारुखी और अभिशेक में जो लड़ाई हुई मनारा को लेके वो लड़ाई कहां से शुरू हुई चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ पूरी बात हाला कि बिग बॉस आप लोगों को कल तक तो वेट करवाएंगे पर मैं आप लोगों को वेट नहीं करवाती हू जिससे आप लोग यहां पर आते हैं और आप लोगों को बता जो कहीं नहीं मिलता वो यहां पर जरूर मिलता है चल्द जल्दी मिझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो और अच्छली में जो अभिशेक है और जो बाबु भीया है वो खड़ेयों के बात कर रहे हूँ और आ कि आफी बार तो जो है मनारा को पोक करते हूए कर गया तो यही चेज जो है वह अभी शेक के साथ भी कर रही है अभ以षेक को भी उपक कर जैसे कि वह गाली में इसका मतलब यह होता है कि जो डॉंकी रहता है उससे एक डॉंकी के जैसा अ क्छूटी प्रrom धा यह बोला जाता है गधा ही है और वो अपने गाली पे इसलिए अटके क्योंकि उसको पता है कि यह गाली का मतलब गंदा नहीं है पर दूसरी लोग इस गाली को गलत समझ रहे हैं और वहां पर जो है मनार जब अभिशेक और जो बाबु भीये जो बात कर रहे होते हैं तो मनारा वहां पर फिर दुबारा से वो ही चीज बोलती है कि ये गधा है एक टोन मारती है जिसके बाद जो है बहुत जादा गुसा आता है अभिशेक को और अभिशेक जो है इवन मनार मैं कुछ नहीं बोलूँगा क्योंकि वो इसमें आना ही नहीं चाहता था विकॉज वहां पर मुनावर था ही नहीं मुनावर को उस मैंटर के बारे में पता ही नहीं है पर हां मुनावर जो है प्रोटेक्ट करता हो मुनारा को नजर आया है पर मुनारा के जो है कुछ जादा ही थाठ अलग हो चुके हैं अब जो है लोगों का कहना ये है कि मनारा के कारण बहुत अच्छी दोस्ती जो है मुनावर और अभिशेक की तूट रही है अभिशेक और मुनावर की बहुत ओर्गिनिक दोस्ती है मुनावर को बहुत अच्छे से भाई-भाई मानता है अभिशेक और अच्छे से उसको टरीट करता है। और मुनावर को भी ये चीज़ पता है कि इनकी दोस्ती बहुत अच्छे डेवान से काफ़े अच्छी दिखाई दे रही है। पर मनारा के कारण जो है इनकी दोस्ती में दरार आई जा रही है ये चीजे जो है वीकेंड के वार पे उठानी चाहिए और मुनावर को भी क्लारिटी देनी चाहिए कि ये मनारा जो है तुमारे साथ तुमारे रिष्टों को तोड रही है और मनारा की वहाँ पर गलती थी और और मैंने ये बात बोल रहे उस लड़ाई में जो है गलती पूरी की पूरी जो है मनारा की थी क्योंकि बाबु भाईया ने खुद बोला सब लोगों ने बोला कि भाई गलत तू ही थी अभिशेक वहाँ पर गलत नहीं था तो आई होप आप लोगों को सब चीजे पता चल गई होंगे इसी के साथ मैं लेती हूं जाज़त नमस्कार